नमस्कार दोस्तों, wealthsky के न्यू इंटरेस्टिंग एक्साइटिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और बात करेंगे इस वीडियो में हम Nifty and bank Nifty option chain के बारे में उसको समझने की कोशिश करेंगे, अंडरस्टैंड करेंगे। यहाँ पे निफ्टी के जो सारे जो टारगेट थे, जो हम पिछले दो तीन दिन से मैं जो मार्केट में आपको टारगेट बता रहा था, आज फाइनली वो सारे टारगेट अचीव हो गए। 9580 का फाइनल टारगेट था, वो अचीव हो गया है। तो अब ये टारगेट जब अचीव हो गया है तो हमें अब आगे क्या करना है, मंडे के ट्रेडिंग सेशन में हमें कैसा व्यू रखना है, इस चीज़ को हम समझने की कोशिश करेंगे और देखेंगे यहाँ पे ऑप्शन चेन में किस जगह यहाँ कॉल राइटिंग हो रही है, किस जगह पुट राइटिंग हो रही है, इस चीज़ को अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे। तो जल्दी से चलते हैं ऑप्शन चेन डाटा पे, देखते हैं और समझते हैं। तो फाइनली दोस्तों मैं आ गया हूँ एनएसई की वेबसाइट पे, जहाँ पे हम Nifty and bank Nifty option chain data समझने की कोशिश कर रहे हैं। बट उससे पहले आप सभी लोगों को बताना चाहता हूँ कि जैसा कि आपको पता है कि COVID-19 जो ऑफर चल रहा था इंडेक्स कोर्स का, वो एक्सटेंड कर दिया गया है टिल टेंथ ऑफ जून तक। तो जिन लोगों को भी इंटरेस्टेड है, जो लोग भी इंडेक्स में काम करना पसंद करते हैं निफ्टी एंड बैंक निफ्टी में, वो डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हैं इस पर्टिकुलर कोर्स की सारी डिटेल्स। आपको इस कोर्स से काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी और आप आगे जाके निफ्टी एंड बैंक निफ्टी में काफ़ी हद तक काम करना सीख जाएंगे, जो कि आपकी प्रॉफिटेबिलिटी को बढ़ा सकता है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो डिस्क्रिप्शन में सारी डिटेल्स मेंशन है, आप मुझे व्हाट्सएप करके कोई भी फर्दर इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं रिगार्डिंग द कोर्स आप ले। और जिन लोगों ने कल कोर्स परचेज़ किया था तो उन्होंने आज से ही प्रॉफिट कमाना स्टार्ट कर दिया है। मैं ये नहीं बोल रहा कि कंटिन्यूसली आपको प्रॉफिट मिलेगा, बट जब भी अगर आप स्ट्रेटेजी को फॉलो करेंगे, उसके सारे पैरामीटर्स को फॉलो करेंगे, तो डेफिनेटली आपको एक अच्छा प्रॉफिट मिलेगा। तो यहाँ पे ये मैंने प्राइवेसी के चक्कर में इनका नंबर मैंने शेयर नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि किसी का पर्सनल नंबर है, तो वो चीज़ है। कल इन्होंने कोर्स बाय किया था, आप देख सकते हैं कि कल जस्ट इन्होंने बाय किया था कोर्स, और आज ही इन्होंने सुबह करीब साढ़े दस बजे मेरे को स्क्रीनशॉट भेजा, जिसमें कि इन्होंने निफ्टी फ्यूचर में काम किया और वहाँ पे पाँच हज़ार दो सौ रुपये का प्रॉफिट कमाया। यहाँ पे और अगर बात करूँ तो यहाँ पे इन भाई साहब ने भी, ये राजकुमार जी, इन्होंने भी कल कोर्स बाय किया था, इन्होंने आज तीन हज़ार रुपये बैंक निफ्टी में कमाए। और भी लोग हैं जिन्होंने मेरे को स्क्रीनशॉट, इन्होंने हज़ार रुपये कमाए। तो काफ़ी लोगों ने, जिन लोगों ने कोर्स बाय किया, उन्होंने मेहनत करी रात भर और आज जब मार्केट में ट्रेड किया तो उनको एक डेफिनेटली एक अच्छा प्रॉफिट मिला, क्योंकि प्रॉपरली एंट्री मिली बैंक निफ्टी में, निफ्टी में प्रॉपरली एंट्री मिली और वहाँ पे एक अच्छा मोमेंट मिला और उसमें हमें टारगेट अचीव हुए। तो इसीलिए मैं आपको बोलता हूँ कि अगर आपका व्यू क्लियर है, आपकी एनालिसिस क्लियर है, तो आप डेफिनेटली एक अच्छा प्रॉफिट कमा सकते हैं। रेगुलरली मार्केट में कोई प्रॉफिट कमा नहीं पाता। अगर आप सोचो मैं हर दिन कमा पाऊँगा, ये पॉसिबल नहीं है। बट जिस दिन आपकी एनालिसिस सही है और आप मार्केट को सही प्रेडिक्ट कर रहे हो, मार्केट एज़ पर योर एनालिसिस के हिसाब से मूव कर रहा है, तो उस दिन आप एक अच्छा प्रॉफिट ज़रूर कमा पाओगे। तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है कि आपको अपनी एनालिसिस पे कितना ज़्यादा कॉन्फिडेंस है। जैसे कि पिछले 10 दिन से मैं कंटिन्यूसली आपको लॉन्ग करने की बोल रहा था, लॉन्ग करने की बोल रहा था। क्यों बोल रहा था? उसके पीछे रीज़न ये था कि मेरी एनालिसिस पे मेरे को पूरा कॉन्फिडेंस था, तो इसीलिए मैं आपको लॉन्ग करने की बोल रहा था। और उस लॉन्ग का फ़ायदा ये हुआ कि जो 9000 की कॉल मैं पिछले छः सात दिन से रिकमेंड कर रहा था, उसमें टोटल करीब करीब 2700 लोगों के आसपास ऐसे लोग थे जिन्होंने प्रॉफिट कमाया है। कल मेरे पास ऑलमोस्ट शाम के टाइम में कम से कम कम से कम 300 से ज़्यादा कॉल आए थे और करीब करीब 600 से ज़्यादा मेल आए थे जिन्होंने अपने ये इस 9000 की कॉल को बाय करके प्रॉफिट कमाया और बताया भी। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है कि आप लोगों को यहाँ पे हेल्प मिल रही है इन पर्टिकुलर वीडियोस को देख के। तो मैं कोशिश करता रहूँगा कि आगे भी आपकी जो भी हेल्प बन सकती है वो पूरी मैं आपकी करूँ। इसीलिए मेरे कोर्स में भी जो सपोर्ट होता है वो Life Time free ही होता है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं, अगर आप चाहते हैं चीज़ों को सीखना, लर्न करना, तो आप डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हैं, सारी डिटेल्स मेंशन है। उसके बाद भी कोई दिक्कत है तो मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे आज के वीडियो की, क्योंकि इंपॉर्टेंट टारगेट सारे हिट हो चुके हैं, तो अब हमें मार्केट के लिए वेट करना पड़ेगा कि मार्केट अब किधर की साइड मूव करेगा। तो उसके लिए हमारे पास दो लेवल्स हैं, उनको हम समझते हैं। सबसे पहले आज की क्लोजिंग देखिए, 90 पॉइंट निफ्टी चढ़ के बंद हुआ है। ट्रेंड कंटिन्यूसली पॉजिटिव था, जैसा कि मैं पिछले हफ्ते भर से बोल रहा हूँ, तो अभी तक पॉजिटिव है और आज भी पॉजिटिव है। लेकिन अब जो हमारा टारगेट था वो एग्जैक्टली हिट हो चुका है। देखो 9580 का टारगेट था, जो कि मैंने कल भी आपको बताया था कि 9500 निफ्टी नहीं रुकेगा, निफ्टी उसको पार कर जाएगा बहुत आसानी से, और आपको ये लेवल टच होता हुआ दिखाई देगा, जो कि आज यहाँ पे निफ्टी ने हिट किया है। अब देखते हैं ऑप्शन चेन में क्या चेंजेस आए हैं। तो सबसे पहले देखो 9400 की पुट, यहाँ पे ऑलमोस्ट अगर देखा जाए तो फिफ्टीन लाख नाइन्टी थ्री का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है। यहाँ पे फिफ्टीन लाख नाइन्टी थ्री थाउजेंड का ओपन इंटरेस्ट खड़ा है। 9400 एक इंपॉर्टेंट लेवल बनता जा रहा है धीरे धीरे। प्लस अगर नीचे के सर बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो 9200 पे आपकी 20 लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है, जो कि वीकली सीरीज का है। तो यहाँ पे सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ तो यही है कि ट्रेंड पॉजिटिव है, तो हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट सपोर्ट आता है वो आता है 9350 का, फिलहाल अगले 4 से 5 दिन के लिए। यानी जब तक हम 9350 के ऊपर ट्रेड कर रहे हैं तब तक हम पॉजिटिव ही हैं। अगर हम उसके नीचे जाते हैं तो थोड़ी सी नेगेटिविटी आ सकती है। अगर हम बात करें ऊपर रेजिस्टेंस की, तो फिलहाल देखो आपके 9500 की जो कॉल है वहाँ पे 16 लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है, बट 9500 की जो पुट है वहाँ पे कितना है, 11,20,000 का। इसका मतलब क्या है, कहीं ना कहीं 9500 को पुट राइटर और कॉल राइटर ऐसा लेवल बना रहे हैं कि जिसके आसपास मार्केट कंसोलिडेट कर सके, क्योंकि अब जाहिर सी बात है आपको पता है 600 पॉइंट का नीचे से मूव आ चुका है पिछले तीन दिन में, तो कहीं ना कहीं मार्केट अब कंसोलिडेशन में जा सकता है अगले तीन से चार दिन के लिए। वहीं अगर हम बात करें एक हाईएस्ट कॉल राइटिंग की, तो वो देखा जाए तो 9500 के लेवल पे ही हो रही है। तो अगर आप 9500 के लेवल के ऊपर टिके रहते हैं और कंटिन्यूसली काम करते रहते हैं तो ये एक अच्छी बात है, तो हमारे पास ऊपर की और भी अपसाइड खुल जाएगी। और 9600 के ऊपर अगर हम टिक गए तो फिर हमारे पास 150 पॉइंट का और मूव बन सकता है। वो मैं आपको चार्ट पे बताता हूँ कि वो कैसे बन सकता है और उस मूव को आपको मिस नहीं करना है, ठीक है। तो चलते हैं यहाँ पे चार्ट पे और देखते हैं कि निफ्टी के लिए वो कौन सा लेवल है जहाँ पे हमें 150 पॉइंट का मूव मिल सकता है। तो सबसे पहले ये आप देख सकते हो, ये निफ्टी का चार्ट था जो कि हमने कल डिस्कस किया था। यहाँ पे कल हमने लेवल्स आपको बताए थे सारे, तो ये सारे लेवल्स हमने कल डिस्कस किए थे। कल मैंने आपको बताया था कि 9350 एक इम्पॉर्टेंट सपोर्ट है, वहाँ पे निफ्टी मिलता है तो आप लॉन्ग करिए। टारगेट जो आपको मिल सकता है वो 9580 का मिल सकता है, ठीक है। तो इंट्राडे में आज निफ्टी ने जो एक गैप डाउन ओपनिंग दिखाई थी उसमें जो लो बनाया था वो करीब करीब 9377 के आसपास का बनाया था। तो वहाँ से आप देख सकते हो हमारा टारगेट यहाँ पे अचीव हुआ है। अगर अब बात करें आगे आने वाले दिनों में आपको क्या करना है तो उस चीज़ को समझते हैं। तो मैं आवरली चार्ट लगा लेता हूँ यहाँ पे। देखो अब क्या है कि निफ्टी यहाँ पे ट्रेड कर रहा है, ठीक है। अब निफ्टी के पास जो अगला चैनल है वो ये चैनल है जो एक पर्टिकुलर गैप था जब जो कि हमने मई के फर्स्ट एक तारीख को बनाया था। ये एक गैप डाउन ओपनिंग हुई थी तो हमने ये गैप बनाया था। तो इस गैप को निफ्टी अब फिल करने की कोशिश करेगा। अब ये हो सकता है कि अगले दो तीन दिन में कर ले या फिर हो सकता है कि नेक्स्ट सीरीज में करे। फिलहाल हमारे लिए इंपॉर्टेंट चीज़ यही है कि 9580 के नीचे अगर हम ट्रेड कर रहे हैं तो वहाँ से थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है, जो कि कहाँ तक आ सकती है, वो करीब करीब 9350 तक आ सकती है। लेकिन अगर हम 9600 के ऊपर निकल गए तो फिर आप 150 पॉइंट के लिए तेजी कर सकते हैं, जिसमें कि नेक्स्ट टारगेट जो मिलेगा वो 9750 मिलेगा। तो आपको अब मार्केट में यही वेट एंड वॉच करना है कि क्या निफ्टी 9600 को पार कर रहा है या नहीं कर रहा। अगर 9600 को पार करता है तो आप एक लॉन्ग कर सकते हैं 9750 के टारगेट के लिए, और अगर निफ्टी 9580 के नीचे ट्रेड करता रहता है तो आप कोशिश करिए कि मार्केट में डिप आती है, यानी यहाँ से एक डिप आती है, वो करीब डिप अगर 9400 तक के आपके आसपास की आ जाती है तो वहाँ पे आप लॉन्ग कर सकते हैं दोबारा से इस पर्टिकुलर टारगेट के लिए जो कि 9750 का बन रहा है। फिलहाल ये टारगेट निफ्टी के लिए क्लियरली है, ये लेवल मैंने आपको बता दिया, तो आपको इसको वेट एंड वॉच करना है, जाके ट्रेड नहीं कर लेना है, क्योंकि अब निफ्टी के टारगेट हिट हो गए हैं। अब आइदर निफ्टी थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग दिखाए तब नीचे से रिवर्सल ऊपर की तरफ आएगा तो ये लेवल ब्रेक होगा, हो सकता है कि गैप अप हो जाए मंडे को और तब ये लेवल आ जाए, तो आपको इस लेवल को क्लोजली वॉच करना है। अब निफ्टी से ज़्यादा मेरे को जो एक्सपेक्टेशन है, बैंक निफ्टी में एक और मूव बन सकता है जो कि करीब करीब 20,000 तक बैंक निफ्टी को ले जा सकता है, 20,100 तक, अगर निफ्टी ने 9600 के ऊपर सस्टेन करना स्टार्ट कर दिया तो बैंक निफ्टी में आप फोकस कर सकते हो। अगर बैंक निफ्टी 19,500 को निकालता है तो आप बैंक निफ्टी लॉन्ग कर सकते हो 600 पॉइंट के फर्दर अप मूव के लिए, जो कि 20,000 के 100 तक बनती है। तो इस तरीके से आप अपना ट्रेडिंग सेशन प्लान कर सकते हैं आगे आने वाले दिनों में। वहीं अगर हम डाउ फ्यूचर की बात करें आज के दिन में, तो थोड़ी सी, जैसा कि मैंने आपको कल बताया था कि डाउ फ्यूचर में आपको थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है, वही हमें यहाँ पे देखने को मिली थी। मैं एक बार चेक कर, कर लेता हूँ। यहाँ पे कल करीब देखो आधा परसेंट गैप डाउन ओपनिंग के संकेत दे रहा है, 108 पॉइंट की यहाँ पे गिरावट के साथ ओपन हो सकता है डाउ जोन्स। तो यहाँ पे थोड़ा सा मार्केट अब डाउ कंसोलिडेट करने की कोशिश करेगा यहाँ पे अगर देखें, क्योंकि काफ़ी तेज़ी से पिछले 2-3 दिन में मूवमेंट आया है। आप देख सकते हो यहाँ पे कि ये कितनी तेज़ी आई है कि सीधा सीधा 24,300 से ये ऑलमोस्ट ये इसने जो हाई बनाया वो आपका 25,780 के आसपास का यहाँ पे हाई बनाया है। तो कहीं ना कहीं डाउ भी ऊपर सस्टेन कर रहा है, तो हमारे पास अभी और भी अपसाइड बन सकती है। तो हो सकता है आपको जून के महीने में निफ्टी दोबारा से 9800 जाता हुआ दिखाई दे, और जब तक हम 9300 के ऊपर ट्रेड कर रहे हैं तब तक हम पॉजिटिव हैं। 9300 के नीचे जाएंगे तो हमारे लिए दोबारा से नेगेटिव सिग्नल जनरेट हो जाएगा, फिर हम शॉर्ट करके काम करेंगे। तो ये है दोस्तों आज का डाटा। आई होप ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।